दोस्तो हमारे साथ दर्भंगा वाले खांसर है बहुत मत करना है क्योंकि स्रीज LCR सर्गिट पिछली बार आ गया है तो बहुत मत पढ़ना स्रीज आई आरे में बच्चे वहाँ कंफिच होते हैं कि अब्जेक्टिव क्योंकि ऑप्शन बहुत है उसमें किस कुस्चन को करना ह कुछ ऐसे बच्चे होते जो कि स्टार्टिंग मस्कार दोस्तो स्वागत करते हैं आपके चैनल एश्टूडेंट जैक्शन पर दोस्तो हमारे साथ दर्भंगा वाले खांसर है आरी खांसर हमारे साथ जो कि एक फिजिक्स के जाने माने चेहरा दर्भंगा और मिख्ला में मा अब अब लोग आए यहां पर इसकले देंगे सो मच सर विहार बोड के तरफ से कुछ ही दिनों के बाद बहुत कम टेम बचा एक्जाम होने वाले बच्चे बहुत ज्यादा ही फ्रॉस्टीट हो जाते हैं क्या करना चाहिए बच्चों के लिए फ्रॉस्टेट होना आपने दिया हो आपने दिया हो या अभी के जनरेशन दे रहें बट यह है कि अभी जो लास्ट के दस दिन बचे है इसमें पूरा फुल पैक हो जाओ अपने आपको 16-18 गंटा पढ़ाई पर देना सुरू करो तब बढ़ा बढ़िया रिजल्ट रहेगा और सेल्फ मोटिव यह भी है कि आईटी का एक्साम और बोर्ट का एक्साम कोलाइट कर गया है जही में इसका तो यह चिंता का विशय है बिहार बोर्ट वालों के लिए तो पहले आपको बोर्ट पर ध्यान देना है अगर माल लेजी कि दो तारीक को जिल्लों का मैप है और एक तारीक को अगर आईटी है तो अगर सिंटर कहीं दूर है तो मैं तो प्रिफर नहीं करूंगा कैसा नहीं हो कि आपका आईटी के चकरें बोर्ट खराब हो क्योंकि अगर आपको 75 पर सिंद मार्क्स नहीं आता तो आप तो एडवांस के लिए अलिजेबल भी नहीं है मैं कोई टीप्स पर आज बात कर रहा क्योंकि बहुत कम समय है तो फिजिक्स में क्या होता न वेवेग जी कि सबसे आदा डर बचो को फिजिक्स में लगता है वह सुनदर सबजेक्ट है आप कहीं भी पढ़यों इच्छा पढ़ाते हैं आपने कहीं भी पढ़ाये क्यों लास्ट में मुझे लगता है कि कुछ important question है जो पढ़ने की जरूरत है मैं chapter wise बताना चाहूँगा कि कुछ important question अगर तुम इसको पढ़ लोगे न तो मैं इस बात को दावे के साथ कह सकता हूँ कि तुमारे paper बहुत अच्छे जाएंगे और जो इतना confusion कि क्या पढ़ें नहीं पढ़ें इतना बड़ा syllabus है इतने chapters हैं इतने questions हैं क्या पढ़ा जाए क्या नहीं पढ़ा जाए तो उनसे बचने के लिए आप्टिक्स में अगर हम बात करते हैं आप्टिक्स सबसाधे questions वहीं से रहेंगा तो एक questions पहला आता है हाईजेंस वेफ फ्योरी से reflection और reflections of light को पूरूफ करना खुब अच्छे से करके जाना तीन-चार साल हो गया है नहीं आया है आता है तो बहुत आता है इस बार मेरे तरफ से बहुत धीविया एक question है लेंसमेकर फार्मूला चुकि आ चुका है last बार तो मुझे लगता है कि उसकी संभावनाएं कम है एक question है प्रिज्म का रफ्रेक्टिम इंडेक्स निकालना, mu is equal to sin a plus del m by 2 by sin a by 2 तो यह questions नहीं आया है कई साल से मुझे लग रहा है कि questions बहुत जादे important होगी तो दूसरा question मेरे तरफ से यह रहा है अगर रफ्रेक्टिम इंडेक्स प्रिज्वाला निकालना एक और question है यंग double slit experiment and interference of light, constructive interference, destructive interference तो यह जो तीन questions है मुझे लगता है optics क्योंकि optics बहुत ब्रॉड होता है बच्चों को यह नहीं समझ माता है एक सर बच्ची के लिए optics सर्दर्द भी हो जाता है होता है बट इसी सर्दर्द को हम लोगों खतम करना है जब अगर आप मुझे पूछ रहे हैं तो मैं अपने बच्चों को के लिए physics असान करना चाता हूँ जो भी आप मुझे देए इस तीन questions को optics के जो मैंने भी कहे हैं आप इसको देख करके आप optics में इसको follow करें अब आते हैं हम लोग इस पर modern की questions अच्छे खासे आ सकते हैं और communication की communication में आपको दो questions बहुत अच्छी से करना है block diagram of communication system जिसमें आपका transistor है receiver section है antenna section है उसको बहुत अच्छी से करना है टावर का range निकालना d is equal to under root 2 रह system जो है फर्मुला टावर का range निकालना बहुत important होगा मुझे लगता है इस पर तो यह दो questions में आपको space wave propagations पर नहीं ले जाओंगा क्योंकि फिर आप lane दी चले जाएंगे बिलकुल घबराएगा मत जो बोल रहा हूं बस उस questions को बहुत अच्छी से कीज़ेगा तो यह communication से दो questions है modern physics से pn junction diode उसके भी आई characteristic बहुत important है और diode as a full wave rectifier यह important है एक बड़ा popular question है board का वो है semiconductor insulator और conductor में differences तो उसको बहुत अच्छी से कर रहे हैं एक और मेरे तरफ से question add करना एंपन transistor जो common emitter mode में काम करता है उसके use आप common emitter mode पर लोगे ना तो उसी में हलका सा देखना चेंज है as a switch और as a oscillator switch में जैसे cut-off region और saturation region और active region team region तो रिजन में काम करता है तो उसको थोड़ा जब आप transistor के input output characteristic को पर लोगे तो यह अच्छे से आजएगा transistor as a switch transistor को एक कोशन यहां से जो है मैं बहुत limited कोशन दे रहा हूँ कुछ सर सौट कोशन नहीं बदा जी को कि बच्चे वहां भी confusion है मैं आ रहा हूं लेकि मैं थोड़ा सा भी दो तीन और जो टॉपिक बचन में बदा तो तीन चार चेप्टर होगे magnetism बहुत important बहुत जादे important तो magnetism में इस बार pharo magnetic substance hysteresis loop dia और paramagnetic material से एक पांच नमबर के कोशन रहेंगे magnetism में मुझे लगता है कि torque निकालना rectangular current carrying coil का magnetic field में वह भी question आ सकता है और magnetic dipole को rotate करने पर potential energy क्या होगी यह question आ सकते है magnetic field ring के axial point पर निकालना आ सकता है और एक बायोट से वाट लोग को पढ़ना आप ज्यादे बद रेशन नहीं लो मैं जो जो question बोलना बस इस को कर लेना और बस उसकी वेज़े से axial point पर magnetic field निकालना पढ़ लेना तो यह overall आपका अच्छा चला जाएगा अच्छा AC से alternating current से बहुत मत करना है क्योंकि स्रीज LCR circuit पिछली बार आ गया है तो बहुत मत पढ़ना स्रीप IRMS आई अबरेज यह पढ़ लेना transformer को अच्छे से पढ़ लेना generator को अच्छे से पढ़ लेना कि बहुत साल से नहीं है तो average current IRMS current AC से है ना transformer और generator यह अच्छे से कर लेना है इलक्ट्र स्टैट से अगर बोलोगे तो मैं बहुत जादे बड़े नहीं दूँगा बहुत बड़ा है एक गौस्थिरम अच्छे से पढ़ लेना है एक कोशन बहुत इंपोर्टेंट है वो है फोटो एलक्ट्रिक एफेक्ट और उसके लोग इस बार वो आएगा फोटो एलक्ट्रिक एफेक्ट और लोग वो बहुत अच्छी से करके जाना current में लॉंग टाइप कोशन आने की संभाव नहीं है मुझे लगता है अगर आता भ फाइबर को अच्छे से कर लेना में टॉब act और इमित्र कार एक्ट पर अलंतर गिंपर का क्या होता है कैसी के सब्सक्री को इसकी क्या होता है किसी करते हूं cyclotron का कुछ short type questions आ सकते हैं तो उसको थोड़ा सा एक बार देख लेना brister log को अच्छे से एक बार देख लेना हैना total internal reflection से आ जाते हैं short type questions हैना what is shunt ये सब थोड़ा सा देख लेना और हाँ एक बहुत important Fraunhofer और functional diffractions के differences को पढ़के जाना short type के लिए diffraction of light का है what is polarization ये भी questions आपके आ सकते हैं हैना कौन सी light polarized होती है कौन सी नहीं आती है ये सब sort questions आ सकते हैं sir अब especially बच्चे वहां confused होता है कि objective option बहुत है उसमें किस question को करना है उस ऐसे बच्चे होता है जो कि starting के hard question अफ़स आते हैं कि last one को हो सकता है कि असान को सब्सक्राइब तो उसको कैसे कर अब्जेक्टिव कर से हैं बढ़ाएगा जैसे लास्ट यह सबसे ज्यादा अब गलूप्रेंट बता रहा हूं चीज़का तो अच्छा अब्जेक्टिव में नोमरीकल छोटे छोटे जैसे दो capacitor तीन capacitor को series parallel में जोड़ देगा दो तीन को resistor को series parallel में बोलेगा equivalent resistance क्या है है आरलसी circuit का impedance पूझदेगा रेडियो एक्टिविटी और निकोलियाई से objective परना मैं बहुत बच्चों को देख रहा हूं कि निकोलियाई और एटाम पर परिशान और बिलकुल नहीं वेस्टेज ऑफ टाइम लॉंग टाइप में इतने option रहेंगे कि अगर आप उसको नहीं बिटेज करते हैं तो बहुत अच्छा कर सकते हैं तो objective में अगर मैंने जितनी चीज़ें बताई है वहां से भी आपका कम से कम 15-20 objective पकड़ा जाए आपको 35 तो थोड़ा सा मेहनत की जोड़ों कि objective में अगर आप optics को बहुत अच्छे से करके जाते हैं और magnetism को अच्छे से करके जाते हैं याद रखनों optics magnetism और AC तो मुझे लगता है कि आपका object जो objective का section 35 का अच्छा का सब्सक्राइब करें तो या तो optics हैं रे optics के numerical पूछे जाते हैं या magnetism में वही angle of deep angle of declination वाले question से रहते हैं और capacitor का equivalent capacitor का पांच capacitor दे दिया बस्ता जाना तो बहुत easy था तो numerical जो board में आएंगी इतने आसान होते हैं कि आप derivation से इच्छा है कि numerical attempt कर लें पट वो किन के लिए जो last time में अगर अभी आप numerical बनाने की सोच रहे तो यह wastage of time होगा मैं फिर कह रहा आप numerical सुरू से बनाते हा रहे हैं अगर आपने टीचर ने बनवाया है numerical based अगर आपने इसके पढ़ाई किये तब ही numerical को attempt करें तो numerical मुझे लगता है कि capacitance के numerical, optics के numerical और equivalent circuit जैसे ohm slow अगर पे based questions आ सकते हैं मैं और कहूंगा भी बेजिए अगर आप लोग मुझे सुन रहे हैं जितने भी last 15 साल के objective पूछे हैं अच्छे से उसको पढ़ लिए जितने भी last short type question 15 साल की बिहार बोड में पूछे हैं अच्छे से पढ़ लिजे कुछ भी बाहर अच्छे नहीं आ रहा है और यह स्तरी physics की मैं बात नहीं कर रहा हूं सब्सक्राइब कर सकते हैं कितना टाइम लगेगा एक दिन में पूरा कोवर अप कर सकते हैं कोई बड़ी चीज नहीं यह कुछ दनगारी थे आप सभी बच्चे के लिए अगर आप इस वीडियो को फेस्वीप कर देख रहे हैं प्रेस को फॉल्लव कर लिजेगा कर दो दो भारी थो खारत